Hello and welcome to Hope Tushant. I hope you are in best of your health and spirit. आज इस छोटी सी वीडियो में एक्सप्लेन करना चाहूंगा कि किस तरह से आप यूपीएससी का ये जो भयंकर गेम है जिसका नाम है प्री, जो एक Unpredictable गेम है, इसको भी आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं। एक मंत्रा समझाता हूं, अगर वो मंत्रा समझ गए तो आप समझ जाएंगे कि यूपीएससी आपके साथ क्या करना चाहता है और आपको क्या करना चाहिए। छोटी सी वीडियो है, अंत तक देखिएगा, बहुत चीजें समझ में आएंगी। एक्चुअली सबसे बड़ा फैक्टर है कि हमको बहुत डराया गया है, हम बहुत डरे हुए हैं। तो जब भी हम सवाल देखते हैं ना तो हम तब भी डरे हुए होते हैं कि यूपीएससी अरे बड़े, बड़े कठिन सवाल पूछेगा, इस तरह के सवाल पूछ लेगा तो फिर क्या करेंगे, ये पॉलीइथाइलीन टेरीफलेट कहां से, ये तो बोला भी नहीं जा रहा, ये कैसे हम पढ़ेंगे, इसका आंसर कैसे ढूंढेंगे। और पहले से डरे हुए थे और ऐसा सवाल दिख जाए देखते ही छोड़ देते हैं कि नहीं नहीं भैया इसको अटेम्प्ट नहीं करेंगे। लेकिन मैं बस वहीं पर आपसे एक बात कहना चाहूंगा कि तुम बस डरो मत। एक बार इतना कठिन सवाल दिखता है ना तो उसको करने का कोशिश करो, एक बार अटेम्प्ट करने की कोशिश करो ना। ऐसे सवालों को देखकर छोड़ो मत, क्योंकि तुम्हारे इसी डर का फायदा यूपीएससी उठा रहा है। और तुम जब इतने डरे हुए हो ना कि तुम उनको देखकर छोड़ोगे ना तो बहुत ढेर सारे सवाल ऐसे होंगे जो तुमको देखकर छोड़ने पड़ेंगे, तो तुम उस रेंज तक नहीं आ पाओगे जिस रेंज तक तुम्हें पहुंचना है, फिर वो क्वालिफाई नहीं होता। फिर हम सोचते हैं नॉलेज की प्रॉब्लम है, नॉलेज की नहीं सर, माइंडसेट की प्रॉब्लम है। एग्जामिनर के माइंडसेट को समझोगे और अपने माइंडसेट को समझोगे तो तुम्हें पता चलेगा कि तुम कितना डर गए हो, ऐसे सवाल देखकर ही छोड़ देते हो। मैं इस सवाल को आज आपके सामने सॉल्व करने की कोशिश करता हूं और आपको समझाना चाहता हूं कि सवाल सॉल्व करना इंपॉर्टेंट नहीं है, समझाना यह चाहता हूं कि डरिए मत, डर की वजह से आप हार रहे हैं। अरे जब हारना और जीतना आपके हाथ में नहीं है और डर कर हारना ही है तो एक बार निडर होकर क्यों नहीं ये गेम खेल लेते हो। एक बार बिना डरे बिना सहमे जो तुम्हें आता है, जो तुम्हारे पास नॉलेज है, कम से कम बिना डरे इस सवाल को अटेम्प्ट करके तो देखते हैं क्या होता है। आइए चल के देखते हैं, विद रैशनल अप्रोच देखते हैं। ये सवाल है आपके सामने, with reference to this polyethylene, the use of this is so widespread in our daily lives, consider the following statement. इस स्टेटमेंट के बारे में पूछ रहा है कि स्टेटमेंट देखिए और बताइए क्या होगा। मुझे नहीं पता ये क्या है, नहीं पता मुझे बिल्कुल, लेकिन इसका यूज हो रहा है और सवाल की स्टेटमेंट अब पढ़ के देखते हैं। It, its fiber can be blended with wool and cotton fibers to reinforce their properties. पता नहीं बॉस करते हैं कि नहीं करते, लिखा can be, it can be done और can't be done, मुझे नहीं पता इसके बारे में। Containers made of it can be used to store any alcoholic beverages, can be used any alcoholic beverages. हम यूपीएससी के जब सवाल देखते हैं, अगर आपका माइंडसेट अच्छा है तो बड़े-बड़े टर्म्स में गोला नहीं करते हैं, ये छोटे-छोटे टर्म्स होते हैं ना, कैन, ये एनी, इन पर गोला करते हैं। Yes, bottles made of it can be recycled, can be recycled into the other products. Okay, articles made of it can be easily disposed by incineration without causing the greenhouse gas emission, without causing the greenhouse gas emission.
देखिए यूपीएससी समझ चुका है कि लोगों को एक्सट्रीम वर्ड्स पता है तो एलिमिनेट कर देते हैं जल्दी, और इसलिए वो क्या कर रहा है, कैन भी डाल रहा है। तो कैन और एक्सट्रीम दोनों के बीच में अब डिबेट चल रहा है। मेरी बात समझना, आपको सिर्फ वर्ड नहीं देखने हैं, आपको साथ में पूरी स्टेटमेंट का मतलब सोल भी तो समझना है। मतलब फिर तो सेकंड पांचवी क्लास का बच्चा बैठा देते हैं दसवीं क्लास का, वो कैन कैन और ओनली देखकर आंसर बता देगा आपको। ऐसा नहीं, यानी यूपीएससी उसका भी माइंडसेट बदल रहा है, उसका भी माइंडसेट चेंज हो रहा है, वो भी इवॉल्व हो रहा है, आपके भी नेचर को देखना चाहता है कि सवाल का मतलब भी समझ रहे हो, स्टेटमेंट का मतलब भी पता है तुमको। अब यहां पर चौथा स्टेटमेंट देखिए, इंसिनरेशन यानी जलाया जा रहा है, ठीक है, can be dispose by incineration. हाँ, जलाकर कोई भी चीज डिस्पोज की जाती है, कोई भी कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि without causing green house emission, किसी चीज को तुम जलाओ और ये हो ही नहीं सकता कि ग्रीन हाउस गैस एमिशन ना हो। भाई नॉर्मल तो यही नहीं होता है ना कि अगर कोई चीज को जला रहे हो, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जल रहा है तो कोई तो गैस निकलेगी। क्या सबको जलाकर चेक करते घूमेंगे किससे क्या निकलेगी? I hope you are getting my point. तो आर्टिकल्स मेड ऑफ इट, इससे कितने ढेर सारे आर्टिकल बनेंगे, सबको जलाकर चेक करें इंसिनरेशन से कि ग्रीन हाउस गैस एमिशन बिल्कुल नहीं होगी, एक से भी हो गई तो क्या होगा? इसका मतलब ये जानबूझ के एक्सट्रीम स्टेटमेंट बनाया गया। आप मेरी बात समझो, यहां पर कैन देने के बाद भी एक्सट्रीम बना दिया गया। ब्यूटी एग्जामिनर की ये हो गई है कि वो कैन देकर भी स्टेटमेंट को एक्सट्रीम बना रहा है। समझ गए? तो चौथा आंसर नहीं हो सकता। चलिए फोर्थ को एलिमिनेट कर देते हैं। एलिमिनेशन हैज बीन एलिमिनेटेड। जो ऐसा लोग कहते हैं ना, भगवान के लिए कम से कम गलत राह पर मत ले जाओ, बता ही रहे हो तो कुछ सही बता दो। एलिमिनेशन बिल्कुल वर्क करेगा, जब तक यूपीएससी है तब तक एलिमिनेशन भी है, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तो चौथा एलिमिनेट हो गया, बी और सी गया, यानी आंसर में थ्री तो बिल्कुल है, थ्री बिल्कुल है, यानी थ्री एकदम सही है। Bottles made of it can be recycled into the other products, ठीक है भाई, हमने पढ़ लिया, कैन भी था, हमको तब भी लग रहा थ्री सही वैसे भी है। चलिए अब बात है कि वन और टू, वन में जाएं या टू में जाएं। अब वन को पढ़ते हैं, टू को पढ़ते हैं और डिसीजन लेते हैं कि क्या करना चाहिए। It fibres can be blended, बस इसमें एक पूरे वर्ड्स में पहले में कैन बी है। दूसरा पढ़िए, containers made of it can be used to store any alcoholic beverages, यानी ये जानबूझ के सेकंड स्टेटमेंट को अगेन एक्सट्रीम बता रहा है। कैन बी यूज्ड टू ठीक है, लेकिन उसने एनी पता क्यों डाला है? ताकि कोई भी अल्कोहलिक बेवरेजेस सबको किया जा सकता है, सबके लिए यूज किया जा सकता है। अरे कोई तो एक ऐसा होगा जिसकी प्रॉपर्टीज कुछ अलग अलग कुछ भी होगी, सबको चेक करने घूमेंगे, सारे अल्कोहलिक बेवरेजेस को बनाकर सबको चेक करेंगे, ऐसा नॉट पॉसिबल। विच मींस कि सेकंड स्टेटमेंट में कैन लिखने के बाद भी एनी डालकर एक्सट्रीम बनाया गया। ऐसी फोर्थ स्टेटमेंट में कैन डालने के बाद भी इंसिनरेशन करवा रहे हो और without causing green house gases, which means कि आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड चेक हो रहा है। अगर कुछ ले जाना चाहते हो इस वीडियो से, बस इतना ले जाना कि डरना मत, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना और पीसफुल रहना, स्टेबल रहना। पीसफुल और स्टेबिलिटी, अगर आप पीसफुल हैं, पीस एंड स्टेबिलिटी आपके दिमाग में है तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पक्का होगा। लेकिन आप डरे नहीं, इसका मतलब कि दूसरा स्टेटमेंट ट्रू नहीं हो सकता, यानी हम दूसरे के साथ नहीं जाएंगे। आंसर होना चाहिए वन एंड थ्री। यूपीएससी का जब आपका रिजल्ट, you know, इसका मार्कशीट आ जाए, आंसर किया जाए तब आप इसको चेक कर लीजिएगा। मेरा सिर्फ कहने का मतलब ये है, इस सवाल से मैं आपको बताना कोई ट्रिक व्रिक बताना नहीं चाहता, मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि डरना मत। एक बार सवाल अगर ये वर्ड पढ़, पढ़ा भी नहीं जाता ना, उससे प्रोनाउंशिएट भी नहीं हो रहा ना, तो प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। चार स्टेटमेंट पढ़कर तो देखो बाबा, है ना, और देखो कैन कैन लगाने के बाद भी स्टेटमेंट सोल में, उसकी आत्मा में क्या वो एक्सट्रीम है? एक्सट्रीम है तो गलत ही होगा। और ऐसे करके आप आंसर निकाल सकते हैं। अगर आप पीसफुल रहेंगे तो ऐसे सवालों का भी आंसर निकाल लेंगे, लेकिन डरेंगे और देखकर छोड़ देंगे तो काम नहीं चलेगा। इस छोटी सी वीडियो में मैं बस इतना ही बताना चाहता था कि आप एग्जाम में डरे नहीं भगवान के लिए, और अगर डर के हार ही जा रहे हो बार बार तो एक बार बिना डरे लड़ कर देखो। आज के लिए इतना ही। थैंक यू, नमस्ते, जय हिंद।